Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड Matric परीक्षा 2022 जो कि आज 19 फरवरी को होने वाला है, इसमें आपको आपदा प्रबंधन यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट से vvi प्रश्न करवाने वाले हैं। इसमें आपको लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रश्न संख्या 28 है। इसके पहले हम हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी का वीडियो बना चुके हैं और ये लास्ट वीडियो है आपदा प्रबंधन का, ठीक है। तो देखिए आप लोग आपदाएँ कितने प्रकार की होती है और ये एग्जाम में आपको 2 नंबर का आ जाएगा। तो उत्तर हो जाएगा आपदा 2 प्रकार की होती है, जिनमें पहला है प्राकृतिक आपदा। तो वैसा आपदा जो प्रकृति प्रदत्त है प्राकृतिक आपदा कहलाता है, जैसे भूकंप, सुनामी, बाढ़, सूखा, चक्रवात, हिमस्खलन, ओलावृष्टि, भूस्खलन आदि हो गया। और दूसरा में हो जाएगा मानव जनित आपदा, वैसा आपदा जो मानवों द्वारा किया गया हो, मानव निर्मित आपदा या मानव जनित आपदा कहलाता है, जैसे आतंकवाद, सांप्रदायिक दंगे, महामारी आदि, ठीक है। प्रश्न संख्या यहाँ पर 29 है, बाढ़ नियंत्रण के लिए उपाय बताएं, और ये भी एग्जाम में 2 अंक का आ सकता है। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बाढ़ नियंत्रण के तरीकों को अपनाकर बाढ़ को नियंत्रित किया जा सकता है। कौन-कौन से हैं? जो निम्नलिखित हैं। इस तरह से आप लोग लिखेंगे तो पूरा का पूरा 2 नंबर आपको मिल जाएगा। जो निम्नलिखित है, पहला है नदियों पर बांध बनाना, दूसरा है यहाँ पर तटबंधों की दीवारें ऊंची करना एवं उसे मजबूती देना तथा नहरों का निर्माण कर पानी के बहाव को नियंत्रित करना। तीसरा है यहाँ पे नहरों का निर्माण कर पानी के बहाव को नियंत्रित करना। चौथा है जल के विभिन्न उपयोग जैसे सिंचाई, सिंचाई, पन बिजली, जल संवर्धन यानी कि एक्वा कल्चर, मत्स्य पालन, बहुउद्देशीय प्रोजेक्ट इत्यादि का समे-, समेकित विकास इस प्रकार किया जाए कि बाढ़ वाले इलाके कि बाढ़ वाले इलाके की भूमि, यहाँ पे की लिखा हुआ है, ठीक है, बहुत जल्दी जल्दी लिखे हैं, का उपयोग कृषि एवं अन्य कार्यों के लिए सही ढंग से हो सके, ठीक है। प्रश्न संख्या यहाँ पे 30 आता है, भूकंप और सुनामी के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तर हो जाएगा भूकंप यानी कि अर्थक्वेक। भूकंप का सरल अर्थ भूमि का कंपायमान होना है। भूकंप का भूगर्भीय प्रक्रिया है। भूकंप एक भूगर्भीय प्रक्रिया है जिसकी तीव्रता कभी-कभी अत्यंत भयावह होती है तथा उससे जान माल की अपार क्षति होती है। यह पृथ्वी के गर्भ में संचित अपार ऊर्जा के मुक्त मुक्त होने जाने से उत्पन्न होती है, जो भूकंपीय तरंगें कहलाती है। ठीक है, भूकंप ऊर्जा के मुक्त यहाँ पे होल होगा, ठीक है, सिर्फ हो होगा, हो जाने से है उत्पन्न होती है, जो भूकंपीय तरंगें कहलाती है। सुनामी, सुनामी को इस तरह से लिखते हैं। सुनामी एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें झील या महासागर का पानी भूकंप के आने के कारण बड़े स्तर पर तितर बितर होता है तो लहरें की एक श्रृंखला उत्पन्न हो जा होती है जो भूकंपीय तरंगें कहलाती है। इस कंपन का केंद्र जब महासागर की तली पर होता है तब वह सुनामी के नाम से जाना जाता है। ध्यान देंगे, आपको ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ सकता है कि महासागर की तली पर होने वाले कंपन को क्या कहते हैं, तो आपका उत्तर हो जाना चाहिए सुनामी। ठीक है, और वहाँ पे बाढ़, चक्रवात और भी बहुत सारी चीज़ दे दिए रहेंगे, लेकिन आपको सुनामी सही करके आना है। प्रश्न संख्या इकतीस है, आकस्मिक प्रबंधन में स्थानीय प्रशासन की भूमिका का वर्णन करें। और ये भी दो अंक का एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसको भी आप लोग देख के जाइए। उत्तर हो जाएगा, आकस्मिक प्रबंधन में स्थानीय प्रशासन की भूमिका महत्वपूर्ण भूमिका है, इसलिए वे सबसे पहले राहत शिविर का निर्माण करें। वहाँ सभी उपकरण वहाँ सभी उपकरण और प्राथमिक उपचार की सामग्रियाँ उपलब्ध कराएं तथा एम्बुलेंस गाड़ी, डॉक्टर, अग्निशामक आदि की व्यवस्था में तत्परता दिखाएं। कागजी दाव पेच में न पड़कर राहत राशि और राहत सामग्री को पहुंचाकर आपदा प्रबंधन को सरल तथा सहज बना सकते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आगे भी एग्जाम आने वाला है, उसमें भी आपको सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम करवाने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले ऑल सब्जेक्ट social science का वीडियो बन चुका है, आपको यहाँ पे बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, या लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे या चैनल के प्लेलिस्ट से भी आप लोग देख सकते हैं। Okay, thanks.